साथियों, जय किसान, मैं Ravi Azad. साथियों, भूमि अधिग्रहण के नाम पे बार बार Haryana और पूरे देश भर में किसानों और ग्रामीणों पे जुल्म ढाए जाते हैं, उन पे अत्याचार किए जाते हैं। अब एक ऐसा ही मामला Sirsa जिले की डबवाली तहसील के नौ गांव, जिन गांवों की 700 एकड़ से अधिक जमीन भारतमाला नेशनल हाईवे नंबर सात सौ चौवन जो अमृतसर से लेकर के Haryana होते हुए राजस्थान होते हुए गुजरात तक जाएगा, अधिग्रहण की गई। किसानों ने वहां लंबे समय तक आंदोलन किया, सरकार ने मांगे मानने का आश्वासन दिया, उसके बावजूद मांगे मानने की बजाय धोखे से परसों से वहां पे पैरामिलिट्री और पुलिस के डंडे के सहारे जोर जबरदस्ती किसानों के मकान तोड़े जा रहे, उनके खेतों में खड़ी फसल को नष्ट करके उनके ऊपर कब्जा किया जा रहा। और बड़ी अजीब बात है कि जो अवार्ड का पैसा है वो किसानों के खातों में या तो बिल्कुल नहीं आया है या आधा अधूरा आया है, जबकि पेड़ों का मुआवजा, फसलों का मुआवजा, खाड़ों का मुआवजा, ट्यूबवेल का मुआवजा, उनका कोई जिक्र ही नहीं है। और किसान विरोध कर रहे हैं तो सरकार जुल्म ढा रही है। पिछले दो दिनों से डबवाली गांव की पानी की टंकी पे हमारे साथी भाई राकेश फगेड़िया अपने दो साथियों के साथ बैठे हैं, धरना दे रहे हैं पानी की टंकी पे। बहुत सारे साथी किसान भाई वहां धरना लगाए हुए हैं और वहां का प्रशासन और Haryana की सरकार और National Highway Authority of India गुंडागर्दी कर रही है। हम ये सीधे शब्दों में चेतावनी देते हैं कि किसानों से बातचीत की जाए, उनको उनके अवार्ड का पैसा और सभी प्रकार के नुकसान का मुआवजा दिया जाए, उनसे संवाद किया जाए। गुंडागर्दी नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। ये कान खोल करके सुन ले खट्टर और दुष्यंत चौटाला और केंद्र की सरकार और National Highway Authority of India. वहां आंदोलन होगा और सरकार को समझ नहीं आएगा अगर वहां गुंडागर्दी की गई तो। भारतीय किसान यूनियन का, संयुक्त किसान मोर्चा का पूरा समर्थन वहां के किसानों के साथ है। अगर कोई भी अत्याचार किया गया या जोर जबरदस्ती की गई तो प्रशासन और सरकार की ईंट से ईंट बजा देंगे। ये बात कान खोल करके सुन लीजिए। और इस वीडियो के माध्यम से यही संदेश है सरकार और प्रशासन को कि वो तत्काल किसानों की मांगों को पूरा करे, किसानों से बातचीत करे, उन पे जुल्म ढाना बंद करे, उसके बाद वो प्रोजेक्ट का काम शुरू करें। डंडे के जोर पे गुंडागर्दी किसी भी कीमत पे सहन नहीं की जाएगी। ये बात Haryana की सरकार कान खोल करके सुन ले और किसान वहां मजबूती से डटे रहे। जैसी जरूरत होगी वैसा फैसला लिया जाएगा। आंदोलन की जरूरत पड़ी तो वहां बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा। सरकार तैयार रहे, अधिकारी तैयार रहे। इस वीडियो को शेयर करें। बहुत धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।